Hello friends, welcome to my channel Sahu Science Classes. तो अब इस वाली वीडियो में हम मीटर सेतु को कवर करने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। ये भी बहुत ही ज़्यादा देखा जाता है आपके एग्जाम्स में, सबसे ज़्यादा टपक जाता है ये। तो आइए इसको भी फटाफट से ख़त्म करते हैं, जल्दी से फटाफट से ख़त्म करेंगे। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करेंगे। और अगर पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस डाल रखी हैं भाई, पी एन संधि डायोड पूरा डाल रखा है, अर्ध तरंग दृष्टकारी सब कुछ डाल रखा है, तो उसको चैनल पर जाकर देखिएगा। तो देखो मीटर सेतु क्या है। किसी चालक तार का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए मीटर सेतु एक सुग्राही यंत्र है। तो मीटर सेतु क्या है एक्चुअली में, किसी चालक तार का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए है। और मीटर सेतु एक सुग्राही यंत्र है जो व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगर व्हीटस्टोन सेतु नहीं पढ़ा है तो जरूर वीडियो पढ़ी है, उसको जाकर देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब ये इसका डायग्राम है, देखो बहुत ही ईजी डायग्राम है, कुछ भी नहीं है इस डायग्राम में। अब इसकी रचना देखनी है आपको। इसमें लकड़ी के बोर्ड पर तांबे की एल आकार की दो पत्ती ए व सी कसी होती है। एक लकड़ी के बोर्ड पर ये पूरा सिस्टम रखा होता है और तांबे के एल आकार की, ये देखो एल आकार है और एल उल्टा बनना है, देखो ध्यान से देखो, ये एल है और एक ये एल है। तो ए और सी दो तांबे की एल आकार की पत्ती कसी होती हैं, जिनसे एक तांबे की पत्ती डी कसी होती है, जिनसे एक तांबे की पत्ती इनके बीच में एल के बीच में लगा दी, एक तांबे की पत्ती ये वाली ये डी कसी होती है। अब इसके बाद देखो ए व ए व सी के बीच एक धातु का एक मीटर लंबा तार कसा होता है। तो देखो ए व सी के बीच, ए और सी के बीच देखो धातु का एक मीटर लंबा ये तार होता है। इस एक मीटर लंबे तार की वजह से ही इसे मीटर सेतु कहते हैं, ठीक है। आई मेरी बात समझ में, इसे मीटर सेतु क्या कहते हैं, क्योंकि एक मीटर लंबा तार कसा होता है ए व सी के बीच में। और यहाँ पर डी और सी के बीच में एक अज्ञात प्रतिरोध का तार लगा देते हैं, जिसका हमें प्रतिरोध ज्ञात करना होता है, ठीक है। यहाँ पर डी और ए के बीच में प्रतिरोध बॉक्स लगा देते हैं, जिस प्रतिरोध बॉक्स की में से प्रतिरोध की जरूरत होती है उसको खींच लेते हैं, तो वो प्रतिरोध वर्क करने लग जाता है। इसका वर्क ये होता है, ठीक है। इसके बाद देखो ए और डी के बीच प्रतिरोध बॉक्स जोड़ते हैं तथा सी व डी के बीच अज्ञात चालक तार एस जोड़ते हैं, बताया मैंने अभी। बैटरी का धन सिरा ए से और नेगेटिव सिरा धारा नियंत्रक व कुंजी की सहायता से सी से जोड़ते हैं। तो बैटरी का, ये जो बैटरी है, है ना, या फिर जो सेल है, इसका जो धन सिरा है, इसका धन ध्रुव किससे जोड़ दिया, ए से जोड़ दिया। और ऋण सिरा धारा नियंत्रक तथा कुंजी की सहायता से हम किससे जोड़ते हैं, सी से जोड़ देते हैं। धारा नियंत्रक तथा कुंजी की सहायता से सी से जोड़ देते हैं, ठीक है। इसके बाद देखो धारा मापी जी के एक सिरे को डी, डी पर तथा दूसरे सिरे को जॉकी से जोड़ते हैं। तो आपने जॉकी के बारे में तो पढ़ ही रखा होगा, अगर आपने विभवमापी नहीं देखा है तो विभवमापी जरूर देख लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो पड़ी हुई है चैनल पर। तो देखो जो गैल्वेनोमीटर है, जो धारा मापेगा, डिटेक्ट करेगा संसूचक हमारा, वो एक का एक तो डी, डी से कनेक्ट कर रखा है और एक जॉकी से कनेक्ट कर रखा है, है ना। एक जॉकी लगा रखी है क्योंकि जॉकी को जगह जगह पर ऐसे करके स्पर्श कराएँगे चारों तरफ, है ना, और जहाँ पर भी शून्य विक्षेप की स्थिति मिल जाएगी वहीं पर रुक जाएँगे हम, ठीक है। इसके बाद देखो, जिसकी नोक को तार पर खिसकाकर कहीं भी स्पर्श करा सकते हैं, किसको, जॉकी को। अब प्रतिरोध ज्ञात करना कैसे ज्ञात करेंगे, देखो जिस तार का प्रतिरोध मतलब जो एस तार है उसे ज्ञात करना है, उसे बिंदु सी व डी के बीच जोड़ देते हैं। तो हमने सी व डी के बीच जोड़ दिया है, ठीक है, एस अज्ञात प्रतिरोध तार को। उसके बाद प्रयोग में जब सर्पी कुंजी, सर्पी कुंजी मतलब जॉकी, सेतु के तार एसी को किसी बिंदु बी पर स्पर्श करती है, तो हमें एक बिंदु बी मिला, एक बिंदु बी मिला, ये ए और सी के बीच में एक बिंदु बी मिला यहाँ पर, है ना, ये जो पॉइंट है इस जगह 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 ये टच करती है, ठीक है। अब जगह जगह ये टच करती है जब, तो बी पर स्पर्श करती है तो तार दो भागों में बढ़ जाता है और ये दो भाग ए बी तथा बी सी व्हीटस्टोन सेतु के पी तथा क्यू प्रतिरोधों का कार्य करते हैं। तो ध्यान से देखो, हमें दो पार्ट्स मिले। देखो यहाँ पर ये पार्ट बी नहीं है, ये वाला पार्ट बी है जहाँ पर ये टच हो रही है, है ना, ये वाला पार्ट बी है। तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, एक तो ए बी और एक बी सी। तो ये जो ए बी तार हो गया इसकी लंबाई हमने एल मान ली, है ना, जो ए बी पार्ट हो गया ना इसकी लंबाई हमने एल मान ली। और टोटल कितना था ये, हंड्रेड सेंटीमीटर का था, मतलब एक मीटर का था, हंड्रेड सेंटीमीटर का था। तो हम कह सकते हैं कि ये एल है तो ये हंड्रेड माइनस एल हो जाएगा। तो हम आराम से कह सकते हैं कि इस तार का कुछ प्रतिरोध होगा, इस तार का कुछ प्रतिरोध होगा। हमने मान लिया इसका पी है और इसका क्यू है, है ना। तो हमारे पास व्हीटस्टोन आ गया, देखो पी और यहाँ पर ये क्यू और ये आर और ये एस, है ना। व्हीटस्टोन में यही तो होता है। देखो ध्यान से, व्हीटस्टोन में क्या होता था, पी और यहाँ पर क्यू और आर और एस, है ना। जहाँ पर इस आर एस का ही अज्ञात प्रतिरोध होता है, इसको निकालना होता है, तो इसलिए वो मीटर सेतु किसके सिद्धांत पर कार्य करता है, व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब ध्यान से देखो, ए से बी के बीच में क्या है, पी है, और बी से सी के बीच में क्या है, क्यू है। अब यहाँ पर देखो, ए से बी के बीच में क्या है, पी है, और बी से सी के बीच में क्या है, क्यू है। अब ध्यान से देखो, ए से डी के बीच में क्या है, आर है, और डी से सी के बीच में क्या है, एस है। ए से डी के बीच में क्या आर है और डी से सी के बीच में क्या एस है। तो देखा ये बिल्कुल व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर कार्य कर रहा है। और बी से डी के बीच में क्या लग रहा है, गैल्वेनोमीटर, जहां पर शून्य विक्षेप की स्थिति है। तो ऑफकोर्स सी बात है, ये किस पे डिपेंड हो गया, ये अब किस पे हो गया, व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर कार्य कर रहा है। अब ध्यान से देखेंगे, जॉकी को एसी पर, एसी तार पर भिन्न भिन्न स्थानों पर स्पर्श करा के शून्य विक्षेप बिंदु प्राप्त करते हैं। माना तार की ए बी लंबाई का प्रतिरोध पी तथा बी सी लंबाई का प्रतिरोध क्यू है, जो हमने माना। तब व्हीटस्टोन सेतु सिद्धांत से पी अपॉन क्यू बराबर होगा आर अपॉन एस के। अब हमने माना ए बी लंबाई एल सेंटीमीटर है, ये वाली लंबाई हमने क्या मान ली, एल सेंटीमीटर। उसके बाद तो तब बी सी लंबाई हंड्रेड माइनस एल होगी, वो क्या होगी, हंड्रेड माइनस एल, क्योंकि हंड्रेड सेंटीमीटर का है तो हंड्रेड माइनस एल सेंटीमीटर होगी। अतः ए बी का प्रतिरोध, आप जानते हैं प्रतिरोध इज इक्वल्स टू क्या होता है, are is equals to formula होता है आर Is equals to rho L upon A होता है, ये पढ़ रखा है आपने। तो यहाँ पर प्रतिरोध क्या है, एल सेंटीमीटर पर, यहाँ पर जो प्रतिरोध है एल सेंटीमीटर पर वो पी है, तो आर की जगह पे क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा, और P is equals to rho L upon A हो जाएगा। क्या हो जाएगा, P is equals to rho L upon A हो जाएगा। इसके बाद देखो अब बी सी का प्रतिरोध देखो, अब बी सी का क्या हो जाएगा, वहां पर क्यू था, Q is equals to rho और एल की जगह पे हंड्रेड माइनस एल और अपॉन में ए, है ना। क्लियर है मेरी बात। समीकरण दो का समीकरण तीन में भाग देने पर ये जो इक्वेशन निकल के आई थी, इधर वाली पी और इधर वाली क्यू, इन दोनों का डिवाइड कर देंगे तो P upon Q is equals to क्या हो जाएगा, L upon hundred minus L हो जाएगा, क्योंकि देखो रोज और अपॉन में ए कट जाएगा, L upon hundred minus L हो गया। अब हम कह सकते हैं P upon Q is equals to R upon S होता है, तो हम कह सकते हैं आर अपॉन एस के बराबर हो जाएगा ये, ये पी अपॉन क्यू के बराबर है तो आर अपॉन एस के बराबर भी होगा। ध्यान से देखो, एस को निकालना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, इसका इधर और इसका इधर, तो क्या हो जाएगा, S is equals to R into hundred minus L upon में स्मॉल एल हो जाएगा। इस सूत्र से प्रतिरोध एस का मान ज्ञात कर सकते हैं। देखा कितना ईजिली तरीके से हमने किसको ज्ञात कर लिया, आपके मीटर सेतु को ज्ञात कर लिया। ठीक है, कितना ईजी था मीटर सेतु, है ना। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसी ही और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाइएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो का। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। Good bye guys.